नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाली है, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ उत्तराखंड में जो VDO/VPDO का एग्ज़ाम हो चुका है उस एग्ज़ाम पेपर को। जैसा कि दोस्तों आपको मालूम है, उत्तराखंड में जो आपकी VDO/VPDO की एग्ज़ाम डेट है वो निर्धारित हो चुकी है और कुछ दिनों बाद ही आपका जो एग्ज़ाम पेपर है वो होने वाला है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा पूरा एग्ज़ाम पेपर। दोस्तों ये जो एग्ज़ाम पेपर है मैं आपको Solved करके नहीं दिखाने वाला हूँ, आपको दोस्तों खुद ही एग्ज़ाम पेपर Solved करना है। आपको देखना है कि हमारी तैयारी कितनी हो चुकी है। अगर दोस्तों आप इस एग्ज़ाम पेपर में 70 प्लस क्वेश्चन अटैम्प्ट कर पाते हैं, आप 70 प्लस मार्क्स ला पाते हैं, तो जो आपकी तैयारी है अभी वो काफ़ी अच्छी है। लेकिन अगर आप 70 क्वेश्चन नहीं कर पाते हैं और आपका इसको 70 से नीचे रहता है तो अभी आपको तैयारी की ज़रूरत है। दोस्तों मैं आपको इन 100 के 100 सवालों को दिखाने वाला हूं और आपको वीडियो को पॉज करते हुए इन सवालों के आंसर देने हैं और फाइनली कमेंट करके हमें बताना है कि जो आपका स्कोर है वो कितना रहा है। दोस्तों देख सकते हैं ये हमारा पेज नंबर फर्स्ट है और इस पेज नंबर फर्स्ट में हिंदी के सवाल दिए गए हैं। आपको इन सवालों को देखते हुए क्वेश्चन के आंसर देने हैं और फाइनली कमेंट करके हमें बता दीजिएगा कि आपका स्कोर कितना रहा है। दोस्तों देख सकते हैं ये हमारे फर्स्ट पेज में सिक्सटीन क्वेश्चन दिए गए हैं। देख सकते हैं दोस्तों आपको ये क्वेश्चन Solved करने हैं और वीडियो को पॉज करते हुए आपको इनके आंसर बताते लिखते जाना है। दोस्तों देख सकते हैं ये हमारा सेकंड पेज है और सेकंड पेज में हमारे सवाल दिए गए हैं। देखिए हमारे 21 सवाल दिया गया है। पादप कोशिका की निम्न में से कौन सी विशेषताएं होती हैं। देखिए हमारे कुछ सवाल यहाँ पर बायोलो बायोलॉजी से सवाल ये पूछा गया है, साइंस के भी काफ़ी सवाल आपसे पूछे जा रहे हैं। देखिए हमारा यहाँ पर हिस्ट्री से पूछा गया है 22 सवाल, हमारा 23 का राइजोबियम एक एंजाइम है जो बने होते हैं। देखिए काफ़ी सवाल, मछलियों के एक हृदय में कितने कोष्टक होते हैं, ये भी हमारा बायोलॉजी से पूछा गया सवाल है। पादपों में परिवहन किस प्रकार होता है, ये भी बायोलॉजी से पूछा गया। देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं जो हमारे साइंस से सवाल काफ़ी पूछे गए हैं। देखिए हमारा पेज नंबर थर्ड है, कफनी ग्लेशियर कहाँ स्थित है। देख सकते हैं इसमें काफ़ी सवाल पूछे गए, रीजनिंग के भी काफ़ी सवाल आपसे पूछे गए हैं। किस प्रसिद्ध गेंदबाज को भारतीय क्रिकेट टीम का नया कोच नियुक्त किया गया है। आपकी जो करंट अफेयर है दोस्तों वो भी पूछी जा रही है। 2 से 3 नंबर की आपकी जो केंद्र की, सेंटर की या वर्ल्ड की जो करंट अफेयर है वो पूछी जा रही है। 2 से 3 नंबर की आपसे पूछी जाएगी दोस्तों उत्तराखंड की जो करंट अफेयर है उसको। दोस्तों देख सकते हैं हमारा ये पेज नंबर हमारा थर्ड है और इसमें काफ़ी सवाल दिए गए हैं, आप पोज करते हुए इनके आंसर देते रहिएगा दोस्तों। देखिए हमारा पेज नंबर फोर्थ है, इसमें पूछा गया निम्न में से कौन सा वैश्विक उष्णता के लिए उत्तरदायी है। देखिए ऑप्शन भी दिए गए इसमें, पौधों जो नम मिट्टी युक्त मिट्टी में उगते हैं उन्हें क्या कहते हैं, ये भी हमारा साइंस से पूछा गया सवाल है। दुनिया का प्रथम एंटीबायोटिक देख सकते हैं, विदोल टेस्ट दोस्तों, सोडियम किस तरह, इनमें से कौन सा उत्तराखंड का वाद्य यंत्र है। किसे प्राचीन काल में कुब्जा ग्राम के नाम से जाना जाता था? अल्मोड़ा के पूर्व में स्थित खगरा खगमरा किले का निर्माण किस राजा ने करवाया है? देखिए हमारा पेज नंबर फोर्थ है। पेज नंबर फाइव से दोस्तों हमारे फोर्टी फोर सवाल है। इंसाइक्लोपीडिया ऑफ उत्तराखंड किसे कहा जाता है? देखिए यहाँ पर काफ़ी सवाल दिए गए हैं दोस्तों, आपको सभी सवाल सोल्व करने हैं और आपको सवाल सोल्व करते जाना है। ये काफ़ी आपका जो VDO/VPDO का एग्ज़ाम है ये उसका पेपर है दोस्तों। अगर आप इसमें काफ़ी अच्छा स्कोर कर पाते हैं तो आपकी तैयारी काफ़ी अच्छी है। देखिए हमारा पेज नंबर सिक्स है, 2011 की जनगणना के अनुसार साक्षरता की दृष्टि से उत्तराखंड का देश में कौन सा स्थान है? देखिए करंट अफेयर से पूछा गया सवाल है दोस्तों। लाल टिब्बा नमक पर्यटक स्थल कहाँ पर है? देखिए आपको सवाल, सभी सवाल देखने हैं और सोल्व करना है। विश्व में सबसे लंबी महाद्वीप पर्वत श्रेणी कौन सी है? देखिए हमारा वर्ल्ड जियोग्राफी से पूछा गया सवाल है। पृथ्वी की अपनी धुरी पर, ये भी देखिए, ये भी वर्ल्ड जियोग्राफी से पूछा गया सवाल है। भारत के उत्तर दिशा में अंतिम गांव माना किस जिले में स्थित है? देखिए ये हमारा उत्तराखंड की जो उत्तराखंड है उसकी जो जियोग्राफी से पूछा गया सवाल है दोस्तों। पेज नंबर सिक्स था ये हमारा। पेज नंबर सेवन देखिए, इसमें आपको देख सकते हैं दोस्तों हमारे कुछ सवाल इसमें रीजनिंग मैथ से भी पूछे गए हैं। तो दोस्तों आपको अपनी मैथ और रीजनिंग भी काफ़ी अच्छी करनी है। देखिए यहाँ पर पूछा गया एक कार 600 किलोमीटर 9 घंटे में तथा 400 किलोमीटर 11 घंटे में तय करती है, कुल दूरी कुल यात्रा की औसत चाल होगी। दोस्तों इसमें औसत चाल पूछी गई है, चाल बराबर दूरी बटा समय पूछा गया है। ये हमारा मैथमेटिक्स से आया हुआ सवाल है। देखिए यहाँ पर काफ़ी सवाल पूछे गए हैं हमारे साइंस से और रीजनिंग और मैथ से भी पूछे आए हैं। देखिए हमारा पेज नंबर एट है, किसी कोड में कारपेट को T C E A P A R लिखते हैं तो नेशनल को आप क्या लिखेंगे, देखना है आपको कितने शब्दों का अंतर है, उस हिसाब से आपको आंसर देना है। देखिए हमारा रिलेशनशिप से पूछा गया सवाल है दोस्तों। देख सकते हैं यहाँ पर सेवेंटी सवाल हमारा मैथमेटिक्स संख्या ये है, वैज्ञानिक मान क्या होगा इसका ये पूछा गया है। हमारे जो पॉलिटिकल साइंस है उससे भी काफ़ी सवाल पूछे गए हैं। वह स्थान जहाँ नदियाँ समुद्र में मिलते कहलाता है दोस्तों, इस स्थान का नाम बताना है आपको, इसे क्या बोलते हैं दोस्तों। देख सकते हैं नाथपा झाकरी जल विद्युत परियोजना, आपको जल विद्युत परियोजना के बारे में पूछा गया है। पौधे, किस पौधे में नाइट्रोजन स्थिरीकरण की क्षमता होती है। दोस्तों आपको वीडियो को पॉज करते रहना है और सवाल के आंसर देते रहना है। ये हमारा पेज नंबर एट था। पेज नंबर नाइन देख लेते हैं दोस्तों। दोस्तों हमारा सेवेंटी सिक्सवा सवाल है, भारत में हिमालय पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है। देखिए हमारा ये जो हमारी भारत की जियोग्राफी उससे सवाल पूछा गया। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी। देखिए हिस्ट्री से भी काफ़ी सवाल पूछे गए हैं, जो वर्ल्ड जियोग्राफी वर्ल्ड हिस्ट्री से भी काफ़ी सवाल आए हैं दोस्तों। एडोल्फ हिटलर किस पार्टी से पार्टी की स्थापना की गई थी एडोल्फ हिटलर द्वारा। तो दोस्तों द सोशल कंसेप्ट पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है, देखिए ये भी काफ़ी पूछे सवाल पूछा गया है। देखिए चूना पत्थर इनमें से किस चट्टान से, देखिए दोस्तों साइंस से भी काफ़ी सवाल बने हुए हैं। ये पेज नंबर नाइन था हमारा। और पेज नंबर टेन देख लेते हैं, महासु देवता की पूजा होती है।
दोस्तों देख सकते हैं आप अपना स्कोर फाइनली कमेंट करके बता दीजिएगा हमें आपका स्कोर कितना रहा है। दोस्तों सेवेंटी प्लस आप कर पा रहे हैं या नहीं। अगर आप सेवेंटी प्लस कर पा रहे हैं तो आपकी तैयारी बहुत ज़्यादा अच्छी है, आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन हो जाएगा। दोस्तों देखिए सारल मरुस्थल किस महाद्वीप में स्थित है इसके बारे में पूछा गया है। यहाँ पर देख सकते हैं नाइन्टी सवाल कुली बेगार प्रथा का हल निकालने के लिए खच्चर सेना की स्थापना करने वाले कमिश्नर का क्या नाम था। उत्तराखंड से पूछा गया। उत्तराखंड क्रांति दल के प्रथम अध्यक्ष देखिए उत्तराखंड उत्तराखंड से पूछा गया है। देखिए page number ten, page number eleven देख लेते हैं। नाइन्टी थ्री सवाल है हमारा, वर्ष दो हज़ार तेरह में उत्तराखंड राज्य द्रोणाचार्य पुरस्कार किसने प्राप्त किया था। दोस्तों देख सकते हैं ये हमारा करंट अफेयर से पूछा गया सवाल है। नाइन्टी फोर किस विद्रोह को कुमाऊं का बारदोली कहा जाता है। काफ़ी अच्छा सवाल है दोस्तों। मसूरी स्टेशन लाइब्रेरी की स्थापना कब हुई थी दोस्तों। देखिए यहाँ पर कनकपाल किस वंश के शासक थे, कनकपाल आपको जा, आप जानते होंगे दोस्तों। तो दोस्तों देख सकते हैं हमारा हंड्रेड सवाल है। फेडरिक स्मेटा द्वारा स्थापित तितलियों का संग्रह कहा जाता है। खुरपताल, नैनीताल, सातताल, भीमताल। तो दोस्तों देख सकते हैं ये हमारे हंड्रेड सवाल थे। आई होप दोस्तों इसमें आपने सेवेंटी प्लस अपना स्कोर किया होगा। दोस्तों अगर आप सेवेंटी प्लस स्कोर कर पा रहे हैं तो आपकी तैयारी बहुत ज़्यादा अच्छी है और आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा ही होगा दोस्तों। तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। आप अपने जो मार्क्स बने हैं कमेंट करके हमें बताइएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो हमें यहीं पर समाप्त करनी होगी। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, आपके लिए हेल्पफुल हो। अगर हेल्पफुल हो तो आप हमें इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही हमसे जुड़ने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।